Once again friend, Welcome to your channel आज वाले इस वीडियो में हैं बात करने वाले है GeoJoin Application से जोड़ी Problem के Solution पर दोस्तो जो GeoJoin Application है इसमें एक Problem आ रही है उसी का Solution आपके साथ Share करने वाले हैं अगर दोस्तो आप हमारे चैनल पर नए है तो grant access पर click कर देते हैं next पर आते हैं यहां कुछ permission इसको हम लगतार allow करते चले जाते हैं और उसके बाद हम यहां से next प्रेस करते हैं again हम यहां से permission देते हैं तो हमारे से हमने इस तरह का error आ जाता है internal error please connect to geofiber wifi and try again दोस्तों पहले हम इसको geonet से भी चलाते थे तो यह easily login हो जाता था इस तरह की problem face नहीं करने पड़ती थी लेकिन अब हमें इस तरह की problem face करने पढ़ रही हैं तो हमें दोस्तों यहां से करते हैं तो यह automatically back हो जा रहा है तो इस तरह की problem जिन लोगों को face होती है तो यहां पर मैं आपको बता दू कि यह जो problem है यह आपकी clear catch clear data से भी solve नहीं होती है और दूसरा दोस्तों जैसे ही हम यहां से mobile data on करते है वाइफाई को close कर देते हैं और उसके बाद इस application को open करने की कोशिस करते हैं देखिए उसके बाद भी हम इस application को open करते हैं तो हमारे सामने same वही problem आती है प्ली अगर दोस्तों आपके पास कुछ भी नहीं है अगर आप अपने mobile data की चलाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको इस application के new update तक इंजार करना पड़ेगा clear catch, clear data यह problem solve नहीं होने वाली है और बेफजूल के methods YouTube वीडियो के अंदर बताये गए हैं उन से आपको follow करने की कोई जरूरत नहीं है हो सकता है बहुत ही जल्दी जो अगस्त के बाद सितंबर आने वाला है first of week सितंबर के अंदर इस problem को all over India solve कर दिया जाएगा तो आपको थोड़ा wait करना पड़ेगा तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको यहीं अपडेट देनी थी अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe जरूर करिएगा तो मिलते हैं एक नहीं वीडियो में तब तक के लिए bye bye friends love you all, take care